आप सभी को सागत हैं मेरे चैनेटिव चुटीचल में मैं पितिगवार आज आपको सिखाऊंगे लेसन माईटी यह हुगा माईटी मतलब इन्फोर्मेशन लेते हैं तो किनकी इन्फोर्मेशन लेंगे हम लेंगे इन्फोर्मेशन डॉक्टर बसंद गुवालिकार जी की तो यह इंजन साइंटिर्स ते और इन्हीं की पोटो आपको आपके लेसन में दिख रही होगी और स्क्रीन पे भी दिख रही होगी तो इनके बादे में हम पढ़ते हैं तो पाउंस केवा पड़े किती पड़े लिया ची देश बर चिंता अस्ते यह तो यह बात तो है ना कि ब पीजया है अब जब मैंने अपको इतना तो आपको समझी में और पाले में लेसन पड़े हैं तो यह जिनता दूर करने का काम था किस का की बारिश कब होगी कितनी होगी तो वह काम किस ने कर दिया डॉक्टर वसंद्गवारीकर जनम पंच्विस मार्च एकोणी से एटीस र तो 25 मार्च 1933 कहां पे हुआ पूना में हुआ शाड़िक अस्तना त्यांचे नव नव गया करपना सुचाइचा येस अभी आपी लोग स्कूल में जाते हैं जैसे वो स्कूल में जाते थे तो उनके दिमाग में ना कुछ ना कुछ न्यू न्यू आइडियास आते रहते हैं एक यहां से में जीज होती है जो लोग बड़े बंदे ना तो उनके पीछे कही ना कई संगर्ष भच्पन से वो लोग कर रहे होते हैं इसलिए आप में सुनोंगा ना कि जो आतनी बड़ा बन जाता है क्या दे उसने सालों की महनत किये तो महनत किये मतलब सिर उसकाम के लिए न जितने भी फ्लोर लेकिन नीव जितने नीचे खुद के उपर जो फर्स बनाए बेस बनाए वह तो किसी को नहीं दिखता ना ऐसी इनका आप देखो है यह स्रिफ 13 यार्स के ते तब इन्होंने किसको लेटर बेजा हैंडरी फॉर्ड ला हैंडरी फॉर्ड आपको पता ही हो हेंडरी फॉर्ड ना मराठी करना नहीं मनुत्यानी मित्राची मदद घ्योन मराठी के लेलेया पत्रेचा इंग्रेज ही भाषान अंतर के लिए देखो अब एक चीज होती है कि हमें अगर आगे बढ़ना है तो हमारी सोच वैसी होती जाएगी अब जब सोच हमें लग रहा जब कल्पना चल लगी तो इनके इनके दिमा में यह वाट आई कि मेरे जोंको फ्रैंड होगा उनको इंग्लिश आती होगी तो उन्होंने उसको ट्रांसलेट कराकिं इंग्लिश में पॉड है और हेंडरी पॉड जी को सेंड कर दिया है हैंरी ऑडरी ठाट्री ने ड़क्र पड़े लोगों कभी भी ऐसा नहीं सुछते हैं, अरे हम बड़े हमाना हम कापी है, हम इससे क्या मतलब है, हम जो अपना काम कर रहे हैं उस पर ही त्यान देखिए, नहीं ऐसा नहीं लगा, उन्हें लगा कि अगर मुझे किसी नहीं लेटर लिखा यह तो कुछ ना कुछ बात त्यान चा कुछागरा बुद्धी मतेची आणी ध्रड संतर पाची चुनुक लांट पणिक्स दिशुन आदी, अब दिको यह तो आपको भी समझ में आगे, 13 साल का बच्चा अगर अमेनिका में किसी बड़े आदमी को फॉर्ड कंपनी हैं, हैं भी फॉर्ड ची को अगर इंसान बनेगा, कोला पॉर्ड पद्वी प्रेंट चर सिक्षन जाले नंतर उचर शिक्षन साथी इंग्लाइंड लाग अब देखो उन्हें कोला अपने महारस्ट्र में ही आता हैं ठीके ना, पद्वी प्रेंट मजब उच्चा अप्ट्टू ग्रेच्वेशन तक उन्हों तो आपको कोई चीज हाट नहीं लगीगी, तो उन्होंने आगे काँ पे गए वो बर्मिंगम विद्यापीट, यानि बोच अप्टो विद्यापीट मतलब उनिवर्सिटी, तो नहीं रासा आए ने अभी आंतरी की विश्या संशोधन के लिए, अब किस चीज में संशोधन के काम करना शुरू किया, विक्रम सारबाई यांचे अगरह मुडे एकोणी से सदुसस्ट जाली, ते भारताचे अवका संशोधन केंद्रात रुजू जाली, अब जो विक्रम सारबाई जी थे, उनके कहने पे 1967 में हैना वो भारत के अवका संशोधन में केंद्रात, मिन्स स्पेस विसर्स सेंटर में जॉइन हो गई, घन पदार्चा दिल उर्जा या विश्यांचा संशोधना साथी त्यांचे पोड़ाकराने नवा प्रकल्प सुरू करना थाला, अब जो सॉलिड सब्स्टेंस होता है उसके लिए, भारताचे विज्यान चेत्रा त्यानी केलेली आख़ागी कामगिरी पार मोटी आये, अब इससे जादा हैं के लिए ने लिसन पी लिए गया प्रकल्प चाहिए, अब आपको पता चलेंगे और आपको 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 आपकी उमर के वोंगे, कि अब इन्हों ने कर्पना रखी है, मोटर बनानी इसने लिटर भी बेजा, पर इनो पूरी करें कि आ पूरी कि कोशिश करें तो इसलिए इतना आपको समझ में आगें, कि इन्हों ने जब इतने-इतने सारे काम कर लिये तो इन्होंने और भी बहुत सारे काम किये होंगे अग्णी बांचाह मोटा करीता घर इंदन बढनाचाह, तंत्रत्यानी विक्सित के ले तो इसमें दोचार थीजें थोड़ी थोड़ी आपको हाड रगी इसमें कर्दीटर बट याद रखना है और विक्रम सारबाई अंच्या अगरा मुड़े एकौनी चाह सदूसर्ष यह याद रखना है कहां कांगा उन्होंने काम किया यह याद रखना है और आपको भी अगर अगर अगर यह लेसं अच्छा लगा हो वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइप करेंगा यूटूब पे नेख रहें तो चैनल का सब्सक्राइब करेंगा फेस्गूप पर पेच को फॉलो करेंगा थेंक्यू